नमस्कार दोस्तों तो आज हम देखने वाले हैं कि दुकान पर ये momos ki chutni कैसे बनती है। वैसे इसे बनाना बहुत आसान है। तो इस वीडियो में आज हम आपको ले चलते हैं मोमोज की दुकान पर और देखते हैं कि यहाँ के भाई साहब ये momos ki chutni कैसे बनाते हैं, वो भी बल्क में। तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि दो किलो की मोमोज की स्पाइसी और चटपटी चटनी कैसे बनती है। आज आपके सामने सारे के सारे राज खोले जाएंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए बिना किसी देरी के रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर लिए गए हैं टमाटर। तो यहाँ पर डेढ़ किलो के आसपास टमाटर लिए गए हैं। आपको चुन चुन कर लाल टमाटर ही लेने हैं जिससे कि कलर अच्छा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन टमाटरों के टुकड़े करके लिए हैं। एक टमाटर के चार टुकड़े करने हैं, देखिए इस तरीके से। जितने ज्यादा छोटे टुकड़े करेंगे उतना आगे का प्रोसीजर इजी हो जाता है। अब यहाँ पर 50 ग्राम के आसपास अदरक डालना है। अब यहाँ पर 60 ग्राम के आसपास लहसुन डालना है, देखिए इस तरीके से। कुछ लोग इसमें आर्टिफिशियल अदरक लहसुन के पेस्ट का यूज़ करते हैं, लेकिन इस तरीके से डालने से चटनी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और फ्रेश बनती है। अब यहाँ पर 125 ग्राम बेडगी मिर्च ली गई है। इन्हीं मिर्चियों की वजह से चटनी स्पाइसी और रंगतदार बनती है। इन मिर्चों की पूरी डंठियाँ इन्होंने नहीं तोड़ी, थोड़ी सी रखी है, क्योंकि इन डंठियों की वजह से बहुत अच्छा स्वाद आता है चटनी में। तो लीजिए दोस्तों, ये जो मिर्चें हैं वो साफ करके रेडी हो चुकी है। अब इन सारी मिर्चियों को इस मिक्सचर में मिला देना है और इन मिर्चियों के बीजों को तो बिल्कुल भी मत स्किप कीजिए, इसी के वजह से वो मार्केट वाला लुक और टेक्सचर आता है। अब इसमें गुनगुना पानी ऐड करना है। बस इतना पानी ऐड करना है कि ये जो सारी चीजें हैं डूब जाए या फिर सोक कर जाए। इसकी जगह पर आप रेड मिर्ची पाउडर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मिर्चियों का यूज करने से रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। अब यहाँ पर एक बड़ी कटोरी के आसपास कॉर्नफ्लोर लिया है। अब ये जो चटनी है वो कमर्शियली बनती है, इसलिए इसमें खाने का कलर मिलाया गया है। आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। टमाटो रेड जो कलर होता है वो इसमें ऐड किया गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर इसका पतला सा घोल बनाकर लेना है, या फिर आप कह सकते हैं कि कॉर्नफ्लावर की स्लरी बना के लेनी है, जिसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके की होनी चाहिए। अब इन सारी चीज़ों को पकाने के लिए छोड़ देना है। अब इसको 20 से 25 मिनट के लिए पकाने के लिए छोड़ देना है। अब हमने जो वो कॉर्नफ्लावर की स्लरी बना के ली थी उसको इसमें डाल देना है। आप चाहे तो पहले डाल सकते हैं या फिर बाद में भी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे तरीके से मिला के मिश्रण को एक आधे घंटे के आसपास पकाने के लिए छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद में आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी गाढ़ी हो चुकी है।
अब इस मिक्सचर को थोड़ा सा ठंडा करेंगे और मिक्सर ग्राइंडर में इसका अच्छे तरीके से पेस्ट बना के लेना है। तो देखिए, कुछ इस तरह का पेस्ट इन्होंने बना के लिया है, जो कि इस बड़े से बर्तन में इन्होंने डाल दिया है, देखिए। तो दोस्तों, इसकी क्वांटिटी बता दूं तो ये दो किलो की चटनी बनकर रेडी हो जाती है। अब इसमें डाला जाएगा कैप्टन कुक का स्वाद अनुसार नमक। टेस्ट के अनुसार इसको एडजस्ट करना है। अब इसमें डालेंगे बहुत सारा धनिया। इससे एक बहुत अच्छा टेस्ट और टेक्सचर आता है चटनी में। आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है। और लास्ट में जाएगा अजीनोमोटो। ये टोटली ऑप्शनल है, कमर्शियली पर्पस के लिए बनाया जा रहा है तो इसलिए ये डालते हैं। अगर आप घर पे बना रहे हैं तो इस स्टेप को स्किप कीजिए। तो देखिए हमारी स्पाइसी और शानदार चटनी बनकर रेडी है। अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।